दोस्तो स्वागत है आपका IPL 2019 के फाइनल में आमने सामने होगी मुंबाई इंडियन्स और चेन्नाई सूपर किंकी डीम इस वीडियो में दोस्तो हम compare करेंगे दोनों ही टीम को जहाँ पर हम बात करेंगे दोनों ही टीम के captain की, batsman की, all rounders की, spinner की, fast bowlers की, सभी department की हम बात करने वाले हैं और जानने की कोसिस करेंगे कि कौन सी टीम है यहां पर सबसे मजबूत तो आप इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें और अगर आप हमारी चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब करकर बैल आइकन को जरूर दबाएं करते हैं तो एक तरफ जहां पर होंगे रोहित सरमम कहांगे महिंदर सिंग दोने नहीं 3-3 टाइडल अपनी टीन को जिताए हैं और दोनों के कमाल के काप्तान है रोहिट सरमा जो है पंडिया और कायरन पोलार्ट जैसे प्लेर हैं यहां पर मुंबई इंडियन्स के पास वहीं बात करें चैन्नाई सूपर किंग की तो सेन वाट्सन फाफ डूपलेसिस तुरेश रायना मुरली विजे अंपाती राइडू और महेंदर सिंग धोनी जैसे बैट्समन जो है वो है चैन्नाई सूपर किंग के पास तो दोनों ही टीम के पास काफी तगड़े तगड़े बैट्समन है और यहां पर भी जो मुकाबला है वो काफी जादा बराबरी का लग रहा है बात करते हैं दोस्तों दोनों ही टीम के ओल्राउंडर्स की तो एक तरफ जहां पर हार्दिक प पंडिया जो है वो काफी अच्छे टच में है पूरे ही IPL 2019 के सीजन में और राउंडर में यहां पर मुंबई इंडियन्स की जो टीम है वो लग रही है आगे बात करते हैं दोस्तों इस्पीनर्स की तो एक तरफ जहां पर राहुल चेहर और कुनाल पंडिया होंगे मुंब मुंबई इंडियन्स के उपर जहां पर हरपजन सिंग, इमरान ताहिर और रविंदर जडेजा तीनों ही बहुत ही अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं तो यहां पर आगे है चैननाई सूपर किंगी टीम स्पीनर्स की अगर बात करें तो और एंड में यहां पर दोस्तों बा फास्ट बोलर्स को तो मुंबई इंडियन्स की टीम यहां पर काफी तकड़े मार्जिन से आगे है चैननाई सूपर किंग की टीम से जहां पर जस्परीद बुम्रा लसित मलिंगा बहुत यह अच्छे टच में दिखाई दे रहे हैं और इनका बखू भी साथ दिया है मिचल मकलेनेगन और हार्दिक पंडिया ने तो फास्ट बोलर्स में तो यहां पर मुंबई इंडियन्स की टीम का कोई जवाब ही नहीं है तो दोस्तों यहां पर हमने कंपेर किया चैननाई सूपर किंग और मुंबई इंडियन्स की टीम को जिनके बीच में होने वाला है IPL 2019 का फ सकते मजबूत आप अपनी राय जो है वो कमेंट करकर जरूर दे अगर यह वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक करें शेयर करें और अगर आप नए है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करकर बेल आइकन को जरूर दबाए